साल 2020 ने कोविड के चलते समाज के प्रत्येक वर्ग के चेहरे से मुस्कान को गायब कर दिया था और उनके सपनों पर पानी फेर लिया था। लेकिन जाते जाते ये साल कुछ स्टूडेंट्स के मुस्कुराहट के साथ ज़रूर विदा करेगा। जी हाँ दोस्तों, यूजीसी ने आंसर की जारी कर दी है और बहुत सारे विद्यार्थियों ने अपने अंकों को टैली कर लिया है और वे अपने स्कोर से काफ़ी खुश भी हैं। उन्हें इंतज़ार है सिर्फ फाइनल रिजल्ट या फिर फाइनल Cut-Off का। तो क्या रहेगी फाइनल Cut-Off और किसका हो सकता है जेआरएफ, ये जानना बहुत दिलचस्प है और बहुत ज़रूरी है। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है सुभाष और आप देख रहे हैं Hindi Sahitya Warta. तो आज हम डिस्कस करेंगे वर्ष 2020 में नेट जेआरएफ की फाइनल Cut-Off के बारे में। तो चलिए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले हम देख लेते हैं कि वर्ष 2019 की Cut-Off क्या थी और इसी के आधार पर ही हम ये आपके बीच में अनुमानित जो Cut-Off है वो लाने जा रहे हैं कि एक्सपेक्टली जो Cut-Off है वो कितनी रह सकती है 2020 में। जितने भी विद्यार्थियों के ईमेल्स, उनके मैसेजेस और से पता हमें चला है कि कितने परसेंट तक उनके मार्क्स हैं और किस तरीके की इस बार जो है Cut-Off रह सकती है। और इससे पहले देखिए पिछली बार का जो पेपर हुआ था वो इस बार के पेपर से ये माना जा रहा है कि थोड़ा सा टफ था, लेकिन इस बार के पेपर का जो स्तर था वो काफ़ी उससे हल्का था। ठीक है, तो इसके आधार पर ही ये Cut-Off की गई है। हालांकि ये कोई ऑफिशियल नहीं है, आप इसको मान सकते हैं या नहीं मान सकते हैं, ये आप पर डिपेंड करता है। अपनी ओर से हमने ये पूरा प्रयास किया है कि आपके सामने एक जो अनुमानित Cut-Off है उसको सही तरीके से पेश किया जाए। तो देखिए 19 में जो Cut-Off रही थी हमारी वह देखिए जो अनरिजर्व्ड की थी उनका गया था 67.33 जेआरएफ का, जबकि नेट हुआ था 59.33 में। और वहीं अगर हम ईडब्ल्यूएस की बात करें तो ईडब्ल्यूएस में जो Cut-Off रही थी जेआरएफ की 65.33, जबकि इसमें जो नेट था वो था 54.67। वहीं अगर ओबीसी की बात करें नॉन क्रीमी लेयर की, तो इनका जो नेट गया था देखिए 64.67 और उसके बाद जो नेट था इनका वो गया था 55.33। ठीक है, नेक्स्ट है देखिए एससी का जो अगर जेआरएफ की बात करें तो ये 61 पे थे, जबकि इनका जो आपका नेट हुआ था देखिए वो 52% के साथ हुआ था। वहीं अगर एसटी की बात करें तो एसटी में जो जेआरएफ की Cut-Off गई थी वो गई थी 61.33, जबकि इनका नेट हो गया था 50% के साथ। ठीक है, इसके अलावा और भी हैं, लेकिन यहाँ पर हम जो प्रमुख कैटेगरीज हैं उनके बारे में ही डिस्कस कर रहे हैं। तो चलिए दोस्तों अब हम देख लेते हैं कि ये तो होगी बात जो पिछले साल जो नेट की Cut-Off रही थी फाइनल Cut-Off. अब हम देख लेते हैं कि इस बार की जो Cut-Off है वो किस तरीके से रहने वाली है, अनुमानित Cut-Off है ये। दोस्तों देखिए यहाँ पर अगर हम अनरिजर्व्ड की बात करें तो इनका जो जेआरएफ है वो 66 से लेकर के 68% तक हो, होने की संभावना है।
थोड़ा सा बढ़ सकता है, ये मेरी अपनी निजी राय है या फिर जिन विद्यार्थियों के माध्यम से हमें पता चला है उसके ही ज़रिए हम ये कह रहे हैं। ठीक है, तो 66 से 68% तक जेआरएफ मान के चल रहे हैं और नेट की जो देखिए परसेंटेज रहने वाली है वो है 59 से 60% के बीच में। तो अगर इतने मार्क्स हैं नेट में अनरिजर्व कैटेगरी से तो नेट या जेआरएफ होने की संभावना है। अगर हम ईडब्ल्यूएस से बात करें जेआरएफ की तो 65 से 67% ईडब्ल्यूएस में जेआरएफ होने की संभावना है। अगर हम नेट की बात करें तो 55 से 56 तक आपकी परसेंटेज आ सकती है ईडब्ल्यूएस में। उसके बाद अगर ओबीसी नॉन क्रीमीलेयर जेआरएफ की बात करें तो ये भी 65 से 66 के बीच में रह सकता है और नेट की अगर बात करें तो 55 से 57% के बीच में इनका नेट होने की संभावना है। अगर हम एससी की बात करें जेआरएफ में तो जेआरएफ 60 से 62% एससी कैटेगरी के लिए रहेगा और साथ ही साथ जो नेट है देखिए वो 51 से 53% के बीच में होने की संभावना है। अगर हम एसटी जेआरएफ की बात करें तो वो है आपका देखिए 60 से 62, जबकि नेट जो है वो 50 से 51% तक रहने की संभावना है। तो ये कुछ एक जो अनुमानित Cutoff थी वो मैंने आपके बीच में रखी है और ये कोई ऑफिशियल Cutoff नहीं है। अगर आपके इतने मार्क्स बन रहे हैं दोस्तों तो कहीं ना कहीं आप सेफ हैं, खासकर जनरल कैटेगरी से अगर हम बात करें तो अगर आप 90 से ऊपर क्वेश्चंस ठीक कर रहे हैं तो आपके नेट होने की संभावना बनती है। तो ये था दोस्तों अनुमानित Cutoff के ऊपर हमारा छोटा सा प्रयास। अगर आपको पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के बीच में शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो फिर मिलेंगे नई ऊर्जा और नई स्फूर्ति के साथ, तब तक के लिए शुक्रिया। जय हिंद।